कार दुफतों मैं संदीब स्वागत है आप सुभीक आपके अपने सक्सेस टो यूटूब चैनल में दुफतों आज पार्ट नमबर 26 आज किस वीडियो में हम बात करेंगे बिये पुलिटिकल साइन्स यानि की राज नीत सास्त्र से एलेटर जो एक्जाम में कुश्चन हैं और आने वाले आपके एक्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंड हैलफल होने वाले तो फ्लीज वीडियो को पूरा देखते रहेगा जिससे आप लोगों को सही से जानकारी मिल सके कि किस प्रकार की गुश्चन आते हैं और किस तरह की कुश्चन पूछ जाते हैं तो यह इंडिया के सभी चात्रों के लिए इंपार्टेंट है जो भी political science जिनका सब्डेट है पहले question की हम बात करेंगे इस वीडियो में सारे question important है और मैं आपको बता दू यह सारे question की मैंने pdf बना लिये और answer सहीद इन सभी की जो pdf है वो आप लोगों को वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि कहां पर मिल जाएगी आप कैसे डाउनलोड करेंगे ठीक है तो पहले आप कोईश्चन ध्यान समझेगा पहला कोईश्चन की कानून लोकमत्त की अभिविक्त क्या है या किस्टने कहा है अपसन आपको मिल जाएंगे A. जॉन आश्टिन B. बेंथम ने C. ग्रीन ने D. नमबर सिसरो ने दुफ्तुक कोईश्चन को समझने में आप लोगों को डिफकल्ट फिल होगा लेकिन ध्यान से क्विश्चन अगर आप समझेगे तो आपको जोरू समझ में आएगा अगर आप द्यान से समझेगे तो आपको हमेशा के लिफो कोईश्चन और एंसर दोनों आपको रट जाएगा ठीक है तो इसलिए मैं बोलता हूं कि आप लोग फिरी होकर आराम से द्यान से समझेगा इक क्योंकि मैं चाहता हूं कि आपके एक्जाम में आपको पूरी शपालता मिलनी चाहिए मेरी कोशिस यही रहती कि आप सभी को में जो कोश्चन प्रवाइट कर वो आपको समझ में आने भी चाहिए तो कानून लोगमत की अभिवेक्त है यह किसने कहा है आप से आपको मिल जाएंगे इसमें मैंने बताए दिया इसकोश्चन का राइट एंसर हो जाएगा डी नमबर एक है हलेंड लास्की सी नमबर लिंडसे और डी नमबर है केब्रे तो इस कोश्चन के तो राइट एंसर हो जाएगा अगले कोश्चन कर बढ़ते हैं लिखा है कि Political Science and Government के लेखक है नमबर एक डाक्टर गवर्णर बी नमबर लास्टी और सी नमबर है अरनेस्ट बारकर और डी नमबर है दुगवी तो इस question के जो right answer हो जाएगा दूस्तु वो हो जाएगा Dr. Garner ठीक है? राइट answer इसका हो जाएगा A number बात करते हैं एंगले question की लिखाए कि दी मारडन स्टेट के लेखक कौन है आपसे आपको मिल जाएंगी लास्की डाक्टर गार्णर मैकाईवर हालेंड तो एक्जाम में जो पुलिटिकल साइंस का जो पेफर होता है तो उसमें जो बहुत सारे ऐसे बुक होती है जिनका जाते है पुलिटिकल वाले में तो ध्यान में रखिएगा अगला इस सब्सक्राइब हो जाएगा मैकाईवर सी नंबर ठीक है बात करते हैं अगले question की अगला question कहे रहा दोस्तों की बहुलवादी बिचारक है नंबर एक लास्की मैकाईवर सी नंबर है एडी लिंडसे और अगला question कहे रहा कि राज की निरुंकुस सक्त के बिरोधी हैं नंबर आश्की नंबर है नंबर है यह सब्सक्राइब है तो बहुलवादी बिचारक वो लास्की भी है मैकाईवर भी है एडी लिंडसे भी है इसलिए question कर दो राइट एंसर हो जाएगा वह हो जाएगा यह निरुंकुस सक्त के बिरोधी हैं नंबर आश्टिन बी नंबर बोंधा आपसान सी है बहुलवादी दी नंबर यह सब्सक्राइब तो जो राज की निरुंकुस सक्त के बिरोधी हैं वह बहुलवादी है इसलिए question का जो right answer, से और हो रहाएगा C num', नमबर एक रीट्रिवाच्य नियाइक निर्माड कानूनी टिकाये और डी नमबर यह सभी तो कानून निर्माड के स्रोत्र है यहاं पर टॉड़ा करने में थोड़ा की इस हो गया है तो यहां पर कानून होना ქ सब्सक्राइब करने में कुछ वर्ड मिस हो जाते हैं तो कानून निर्माण के लिए रित्रिवाज भी होना जरूरी है नियाइक नेड़ाय नेड़े भी जरूरी है और कानूनी टिकाय भी जरूरी है सब्सक्राइब के समय किस देश में प्रधान मंत्री का परिवर्तन किया गया था भारत में ब्रेटेन में जापान में इनमें से कोई नहीं सब्सक्राइब के समय के प्रधान मंत्री का परिवर्तन किया था इसलिए का राइट एंसर जो हो जाएगा वह जाएगा बी नंबर ठीक है चलिए बढ़ते अंगले कुश्चिन की और अगला कुश्चिन कही रहा कि किस देश का समवैधानिक कानून अलखित है यानि कि बिन किसी कानून के लिखित में जैसे कि बहुत सारे देश होते हैं जिसमें एक कानून होता है इसे लिखित होता है इसमें अलखित की बात हो रहे है तो ध्यान लखेगा भारत का अमेरिका का ब्रेटेन का जापान का तो इन में से जो ब्रेटेन है उसका जो समयाधानिक कानून ह वो आ लिखी थे ठीक है वो लिखा नहीं गया है अब वो कैसे है इसके बारे हम डीपली आप लोग जानना चाहते तो आप नेट पर सर्च कर लीजेगा वहाँ पर मिल जाएगा फिराल यहां तक मुझे मालूम है कि इस जो राइट एंसर हो जाएगा ब्रेटेन में समवैदानिक जो कानून है वो अलिखित है ठीक है सी नंबर अगले को बढ़ते हैं जनता द्वारा कानून का पालन क्यों किया जाता है नंबर एक दंड का भय बी नंबर नैतिकता सी नंबर अधिकार रच्छा के लिए और इंसर को जाएगा दीनमबर चलिए बात करते है क्लों कोईश्टन की लिखाए कि लोग तंत्र की विशेष्टा है बौध इंप्राइन कोईश्चन है सासन में जनता का प्रतिनिद्दू जनता के हितों की रच्छा सी नंबर प्रतिनिदी जनता के प्रति उत्तरदाई और ड इस मेंसे जो राइट एंसर हो जाएगा वो डी नंबर हो जाएगा उप्रोग तुमें से सभी तो ध्यान में की कुईस्टन रखेगा मैंसे लिए दुबारा पढ़के दुबारा एंसर आप लोगों को बता देता हूं कि आपको काफी हेल्प मिले चलिए बाढ़ते हैं के तो जो अबराहम लिंकन थे वो अमेरकी राष्ट पती नंबर हो जाएगा वह जाएगा चलिए बढ़ते हैं क्लिए वे अग्ला कोशीन कह रहा है कि प्रते शिर्प्रजातंतर का सभसे उपीउक्त नमउना किस देश को माना जाता है ज्यान दीजिए का question पे प्रतिछ प्रजात अंत्र का सबसे उप्युक्त का नमूना किस देश को माना जाता आप्षन है भारत बेटें सिट्रजर लेंड और राष्ट आप्षन है इस question का स्री लंगा तो इस question का right answer हो जाएगा लिखाया कि प्रजात अंत्र का स्वरूप है प्रतिछ प्रजात अंत्र आप प्रतिछ प्रजात अंत्र होता है ठीक है स्वरूप राइट अंसर सी नमबर हो जाएगा बात करते हैं अगले question की हम अगला question है कि बहुमत का सासन होता है राष्ट अंत्र में लोक तंत्र में निरंकुस अंत्र में इन्में से कोई नहीं तो इस question को right answer हो जाएगा वो हो जाएगा करें हरुआ नासा और सी नंबर सर हेन्री मैं और डी नंबर रुशो तो रुश्च एक आप सभी को मालूम है कि मैंने इस दिन बताया है था कि यह सभी जो है वह दार्सनिक है यानि कि विदेसों के ठीक है तो इस कुछस्ट्ट राइट एंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सी न सबलता के लिए आवस्चह SEC लेडर ये सबी बढ़ते हैं कि लिए नीति दलो का होना हुश्य Tech पर राज तंत्र में लोग तंत्र में निरंकुस तंत्र में ताना साह में तो बात करते हैं लिखा कि आराज अक्तावात के साथ किसका नाम जुड़ा है तो आफसर मिल जाएंगी मुश्लोनी का और हिटलर का इस्टालिन का और सट्रे टी नंबर इन सभी का कोईष्चन का राइट अंसर हो जाएगा इस कोईष्चन का डी नंबर इन सभी का ठीक है चलिए देखते हैं स्था की ओर को बढ़ते हैं कि लिखा है कि निरंकुस साहसन होता है राज तंत्र میں अर राज स्टाफी थे वह ब्रेटानल में क segunda स्पाफित में इसलिए इसलिए सबसे बड़ा देश है ठीक है पहले तो आप सभी को मालूम है कि कौन सा देश है लेकिन बड़े देशों में भारत भी जाएगा चले बढ़ते हैं लेक्षित और हो से कूफल होता है इसलिए इसर suf Kin прेंड को इनमबर ये कुश्चिन थ्यान में रेक है इक आत्मक से लिट्ट कोई न कोई कुश्चिन आपके एक्जाम में पसेंड cm आना ही आना है तो यह आप लोग ढ़्यान इनलहर रखी एत अगला question कह रहा कि एकात्मक सासन में नागरिकों को कौन सी नागरिकता प्राप्त होती है दोहरी तेहरी एकाहरी ओड़ी नंबर में से कोई नहीं तो एकात्मक शासन में नाग्रिकों होते हैं उनको इकाहरी नाग्रिता प्राप्त होती है इसलिए question के जो right answer हो जाएगा वो हो जाएगा अपसर नम्मर C तो दोस्तों आज कि इस वीडियों पहले political science से related पूरे मैं 25 questions include किये थे जो कि आपके आने वाले exam के लिए काफी help हो लें अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें चैनल पर पहली बार तो subscribe करके बिल आइकन प्रिस कर दीजेगा जिससे आने वाली और भी वीडिय से के इसलिए यह process कर लीजेगा ठीक है और बात रही इन सभी question के PDF की यानि की question जो है इनका PDF answer सहित आपको वीडियो की discussion में जो टेली ग्राम का link के उससे join हो जाई है वहीं पर मैं question answer की PDF डाल दूंगा तो आप लोग आसानी से download कर लीजेगा जिससे आपको इन future पढ़ने में आपको आसानी होगी अपको कोई question है कोई शुजाओ तो बैसकर comment करके पूछ सकते हम आपको मिलते हैं ने स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैन